Hello friends, अगर आप यूरोप के किसी भी देश में रेल यात्रा करने की सोच रहे हैं तो इस वीडियो में आपको सारी जानकारी दूंगी। पेरिस, लंदन, फ्रांस, कहीं पर भी अगर आपको रेल से यात्रा करनी है तो उसकी जानकारी, जैसे कि आप रेल में घर से बना खाना ले जा सकते हैं या नहीं, विंडो सीट कैसे मिलती है, कितने वजन का सामान ले जा सकते हैं, क्या ट्रेन में टॉयलेट होता है, बोर्डिंग पास क्या है, कैसे निकालते हैं, सामान का वेट कैसे करते हैं, बच्चों की हाफ टिकट लगती है, फुल टिकट लगती है, ट्रेन में खाना फ्री मिलता है या नहीं मिलता। आपकी जानकारी के लिए एक बात बता दूं कि यूरोप में रेल से यात्रा करना हवाई जहाज़ से यात्रा करने से ज़्यादा महंगा है। उसके कई कारण हैं। एक तो रेल से यात्रा करने पर आप एकदम सही जगह पर पहुंच जाते हैं, दो घंटे पहले पहुंचने की ज़रूरत नहीं रहती, इमिग्रेशन भी जल्दी से हो जाता है, सामान भी आप ज़्यादा ले जा सकते हैं। लेकिन रेल से भी सस्ते में कैसे यात्रा करी जा सकती है, ये जानकारी मैं इस वीडियो में दूंगी। अगर आप ट्रेन से यात्रा करने का मन बना रहे हैं और अगर आपको बहुत पहले पता लग जाता है कि आपको ट्रेन में सफ़र करना है, तो जितनी जल्दी हो सके आप ट्रेन की टिकट बुक कर दीजिए। बहुत सारी ट्रेन्स में ऐसा होता है कि आप एक हफ्ते के अंदर अपना शेड्यूल भी चेंज कर सकते हैं, टाइमिंग्स दो बार चेंज की जा सकती हैं और अगर दो बार से ज़्यादा चेंज करनी है तो कुछ यूरो का फ़ाइन लगता है और आप टाइमिंग्स चेंज कर सकते हैं। हवाई जहाज़ से यात्रा करने के लिए आपको एक लिमिट होती है कि इतना किलो सामान ही ले जा सकते हैं। इससे ज़्यादा अगर आप सामान ले जा सकते हैं तो आपको एक किलो का कई हज़ार रुपए पैसे एक्स्ट्रा देना पड़ता है। लेकिन ट्रेन में ऐसा नहीं है। ट्रेन में आप बहुत सारा सामान इकट्ठा लेकर जा सकते हैं। यात्रा करना बहुत आसान है। हवाई जहाज़ से यात्रा करना और ट्रेन से यात्रा करने में समय का कितना अंतर है, ये भी आपके दिमाग में आ रहा होगा। तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि हवाई जहाज़ से करेंगे या ट्रेन से करेंगे, समय आपको बराबर ही लगने वाला है, कोई दो तीन चार मिनट का ही फ़र्क पड़ने वाला है। एयरपोर्ट किसी भी शहर में चार या पाँच होते हैं, लेकिन रेलवे स्टेशन बहुत सारे होते हैं, इसलिए रेलवे स्टेशन तक पहुंचने के लिए आपको आसानी होती है। अगर आप बच्चों के साथ यात्रा कर रहे हैं तो मूवमेंट के लिए भी ज़्यादा जगह मिलती है ट्रेन के अंदर। यूरोप की ट्रेन्स में वही फैसिलिटी मिलती हैं जो कि आपको एरोप्लेन में मिलती हैं। टॉयलेट ट्रेन के अंदर होता है, खाने पीने का सामान आप खरीद सकते हैं, बच्चों का हाफ टिकट लगता है, स्टूडेंट्स को रिबेट मिलता है, चाहे वो दूसरे देश के हों तब भी, और अगर आप सीनियर सिटीजन्स हैं तो भी आपको रिबेट मिलता है। गवर्नमेंट जॉब के लोगों को भी इसमें रिबेट मिलता है। बहुत सारे देशों में सिटी कार्ड बनवाने पर हाफ डिस्काउंट मिलता है ट्रेन और ट्रैम के किराए में। जैसे कि स्विट्ज़रलैंड में अगर आप कार्ड बनवा लेते हैं तो आपको ट्रेन के किराए में सीधा हाफ का डिस्काउंट मिलता है, यानी कि अगर आपका बिल एक हज़ार रुपये का आया है तो आपको सिर्फ पाँच सौ रुपये ही देना होगा।
अगर आप ट्रेन से एक देश से दूसरे देश के लिए यात्रा कर रहे हैं तो आपको इमिग्रेशन कराना होता है, पासपोर्ट अपने साथ ले जाना होता है और आपको ये प्रूव करना होता है कि आप कितने दिन के लिए कहाँ जा रहे हैं और कितने दिन में वापस आएंगे। आपके आने जाने का रीज़न वो आपसे पूछते हैं और अगर संतुष्ट हो जाते हैं तो बहुत जल्दी आपको इमिग्रेट कर दिया जाता है। इसमें आपसे बहुत ज़्यादा क्वेश्चनिंग नहीं की जाती जैसे कि एयरपोर्ट्स पे की जाती है। ट्रेन में आप अपने साथ अपनी ज्वेलरी पहन कर जा सकते हैं। एयरपोर्ट्स पर वो ज्वेलरी आपसे उतरवा ली जाती है, लेकिन ट्रेन में ऐसा नहीं होता। बहुत सारे एयरपोर्ट्स पर आपसे बेल्ट्स तक उतरवा ली जाती हैं। आपने बेल्ट पहन रखी है, पर्स है, चश्मा है, टोपी सब उतरवा ली जाती है, लेकिन ट्रेन में ऐसा नहीं होता। ट्रेन में सफ़र करने का एक और बड़ा फ़ायदा ये है कि ट्रेन में ट्रैवलिंग के समय सामान आपके साथ होता है, जबकि हवाई जहाज़ में सामान आपको बोर्ड कर दिया जाता है और जब आप सफ़र पूरा करते हैं तो आपको सामान की बेल्ट की ओर भागना पड़ता है, नंबर पता करना पड़ता है कि सामान कौन सी बेल्ट पर आएगा। वहाँ पर जाकर आपको अपना सामान चेक करके लेना होता है। कई बार सामान इधर उधर भी हो जाता है, टूट फूट भी जाता है, खोने के भी चांसेस रहते हैं, लेकिन ट्रेन में आपको ये सब नहीं असुविधा होती है। ट्रेन में सफ़र करते समय आप आसानी से अपने साथ खाना भी ले जा सकते हैं और पानी भी ले जा सकते हैं, जबकि हवाई जहाज़ में यात्रा करते समय आपको 50 एमएल से ज़्यादा का लिक्विड ले जाने की परमिशन नहीं मिलती है। ट्रेन में आप अपने साथ सेंट या कोई तेल या कोई लिक्विड जैसी कोई चीज़ भी आसानी से लेकर जा सकते हैं। यूरोप में बहुत सारे रेलवे स्टेशन पर शटल चलती हैं जो कि फ्री सेवा होती है। जैसे कि अगर आप हवाई जहाज़ से किसी जगह पर उतरते हैं और वहाँ से आपको शटल मिल जाती है रेलवे स्टेशन के लिए फ्री, और उस रेलवे स्टेशन के लिए आपको शटल सेवा से रेलवे प्लेटफॉर्म पर उतर जाते हैं और वहाँ से अपना रेल पकड़ कर आप अपने गंतव्य पर आसानी से पहुँच जाते हैं। अगर आप ट्रेन की टिकट्स एडवांस में बुक कराते हैं तो आपको 10 से 20 गुना ज़्यादा डिस्काउंट भी मिल सकता है। ऐसा मैं अपने अनुभव से बता रही हूँ। मेरे को लंदन से फ्रांस जाना था। मैंने दो तीन महीने पहले ही टिकट बुक करा ली थी क्योंकि मुझे डेट्स पता थी मुझे कब जाना है। तो वो मेरी टिकट बुक हुई थी करीब करीब इंडियन रुपीस के हिसाब से तेईस सौ रुपये की। जी हाँ, सिर्फ तेईस सौ रुपये की टिकट बुक हुई थी। लेकिन इमरजेंसी में एक बार मुझे लंदन से फ्रांस इमरजेंसी में जाना पड़ा और मेरी वही टिकट जो बुक हुई है वो पच्चीस हज़ार रुपये की बुक हुई। इसलिए कोशिश कीजिए कि आप पहले से ही टिकट बुक कराएं, उससे आपको बहुत सारा फ़ायदा मिलता है। अगर आप बच्चों के साथ रेल में सफ़र कर रहे हैं तो अपने साथ फल, जूस की बोतल या फिर कुछ खाने का सामान ज़रूर रखिए। हर रेलवे स्टेशन पर बहुत सारे खाने के कियोस्क बने होते हैं, हर ब्रांड का सामान आपको मिलता है।
खाने के लिए, तो आप वहाँ से भी खरीद सकते हैं या फिर रेलवे स्टेशन आते समय अपने घर से जो भी रास्ते में डिपार्टमेंटल स्टोर मिलता है वहाँ से खाने का सामान लेकर आ सकते हैं, क्योंकि रेलवे स्टेशन पर सामान थोड़ा तो महँगा मिलता ही है। यूरोप के रेलवे स्टेशन पे अगर आप ट्रॉली बैग के साथ या बड़े अटैची के साथ सफ़र कर रहे हैं और उनमें व्हील्स हैं तो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, आपको कुली की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि यहाँ के प्लेटफॉर्म इतने स्मूथ होते हैं कि आप दो ट्रॉली बैग भी आसानी से मूव करके ले जा सकते हैं, उन पर बच्चे भी बिठा कर ले जा सकते हैं। स्मूथ होते हैं यहाँ के प्लेटफॉर्म, बहुत जल्दी से अटैचियाँ ट्रॉलियाँ आसानी से फिसल जाती हैं, आप बिल्कुल भी थकेंगे नहीं। और हर जगह बड़ी-बड़ी लिफ्ट लगी होती हैं, एस्केलेटर लगे होते हैं, तो यहाँ पर परेशानी आपको बिल्कुल भी नहीं होती। इन्फॉर्मेशन आपको इंग्लिश और वहाँ की लोकल लैंग्वेजेस में आसानी से मिल जाती है। यहाँ का स्टाफ बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होता है। अगर आपको वहाँ की लैंग्वेज नहीं आती है तो वो आपकी पूरी हेल्प करते हैं। लिखा हुआ भी आपको हर लैंग्वेज में मिल जाता है। अगर आप इटली या फ्रांस के किसी देश में रेल से सफ़र कर रहे हैं तो आपको कहीं-कहीं असुविधा ये हो सकती है कि बहुत सारा स्टाफ फ्रांस और इटालियन के अलावा इंग्लिश नहीं जानता है, लेकिन वहाँ पर आपको कुछ लोग ऐसे मिल जाते हैं जो इंग्लिश जानते हैं। अगर आप उनसे अनुरोध करेंगे और थोड़ी सी रिक्वेस्ट करेंगे तो वो आपकी बात को आराम से सुनेंगे और आपकी हर सहायता करने की कोशिश करेंगे। अगर आपको लंदन या यूरोप के किसी भी देश के बारे में कोई जानकारी चाहिए तो आप मुझे कमेंट में लिख सकते हैं। Varsha Jain Blog मेरा यूट्यूब चैनल देखते रहिए। नए ब्लॉग में फिर मिलते हैं।